अधोर भॉट्धश्रान आज का एजेंडॉटर है इंट्रेक्शनUST कंप्यूटर बेसिक। वैर्डवेर कंपूट्र कॉंपोनेंट्स और बेसिक एलेमेंट्स आधिसह कंप्यूटर यानए क्या है कंप्यूटर जो हैएक इलेक्रोनिक डिवायस है उसके अंदर हम क्या करते हैं डेटा को हम input devices के द्वारा बेचते हैं डेटा processing होता है उसके बाद में output देता है इसको हम क्या कहते हैं computer कहते हैं यहां पर screen के ओपर आप देख सकते हैं आपको different types of computer यहां पर दिख रहा है परस्ट वाला जो है ना इसको हम desktop PC बोलता है यह है आपको keyboard mouse और यह वाला जो है ना हम इसको system case बोलते हैं ने तो cabinet बोलते हैं यह वाला जो है इसको हम monitor बोलते हैं अब दूसरा image में देख सकते हैं इसको हम laptop बोलते हैं laptop laptop computer compare किये तो desktop PC को compare किये तो बहुत compact रहता है इसको हम fold कर सकते हैं और इसको हम portable बोलते है पोर्टेबल यानि एक जगा से दूसरी जगा पर जेक्ट इसको लेके जाके हम काम कर सकते हैं दूसरा है टाब टाबलेट PC और लास्ट इमेज जो आप देख रहे हैं इसको हम smartphone बोलते हैं कंप्यूटर का जो वर्ड है ना हम exactly इसको हम classification करेंगे तो इसको हम compute बोलता है है एक प्रिंटर देख सकते है इसको हम आउटप डवाइसे स्कूलते पर दूसरा research मैं स्थे जो हैना स्थ dros आट इसको हम इन्पड और या पर जो मौनिटर और प्रिंटर जो है जो है एसको हम आउटफूट डिवाइस बोलता है और जो होना System Unit और System Case और Cabinet और जो Mass Storage Device डवाइस सब लोगान है ना इसको हम tetan permit lo tablet PC और tab कहते हैं कि अ इसको क्म्पिटर को जो है न दो प्रकार हम ड्ऄाइट करते एक है Your hardware है पोड़िए सफ्ट मेंर ची प्रयानी क्या है प्रम法 यह जो फिजिकल कॉंपनेट कर है और इसको हम देखते हैं इसको हम क्या कहते हैं computer hardware बोलते हैं so touch and feel जैसे कि keyboard यहां पर हम physical device है इसको हम touch करते हैं type करते हैं और feel भी करते हैं so यह सब क्या है computer hardware के लिए examples even mouse monitor और system case और cabinet so यह सब भी computer hardware के लिए examples computer software क्या है computer software है एक software यानि एक set of program बोलते हैं इसको नहीं तो set of instructions बोलते हैं जो particular task को क्या करता है run करता है ठीक है so computer software को फिर दो प्रकार हम भाग करते हैं एक है इसको system software बोलता है और एक है application software system software यानि अभी नया साग हम computer लाते हैं लाने के बाद computer run करने के लिए जो यूज करते हैं software उसको हम system software बोलते हैं जब system software install हो जाता है उसके बाद में हम application software हम install करते हैं क्योंकि हम application use करने के लिए ठीक है system software के लिए थोड़े examples हम यहां पर देख सकते हैं जैसे कि Windows 10 operating system है यह system software के लिए example और Ubuntu है यह Linux software बोलते हैं उसके लिए example है उसके बाद में Red Hat बोलते हैं Linux का ही flavor है Red Hat उसके बाद में application software के लिए examples कुणसा कुणसा है VLC media player जैसे कि हम movies और songs देखते हैं उसके बाद में reader है audio breeder या foxit reader इसके बाद में MS office world excel powerpoint इसा भी application software के लिए example है application areas of computer computer हम कहां पर use करते है application areas में जैसे कि business areas maximum आजकल कि कुणसा भी business हम start करते हैं ना हम क्या करते हैं computer compulsory use करते इसके बाद में entertainment area में जैसे कि games खेलने के लिए या movies देखने के लिए song सुनने के लिए हम computer use करते हैं medicinal area ज्यादतर medicinal area में हम compulsory computer हम use करते हैं जैसे कि यह जो है ना इसको हम जो एडिस्प्ले यहां पर देख रहे ना इसके हम BP monitor कर सकते हैं और उसका heart rate और pulse इस भी हम computer के सहता से हम देख सकते हैं educational areas, so compulsory educational area में computer एक compulsory subject हो गया है finance, finance area, finance area हम देख सकते हैं banks में सभी computer use करते हैं उसके बाद में medicinal area, so MRI scanning में CT scanning में इसा भी with the help of computer हम क्या कर सकते हैं इसको हम use कर सकते हैं इसा भी application area of computer the language of computer, computer को कौन सा भाशा आता है, so computer को सिर्फ एक ही भाशा आता है, एक ही language आता है इसको हम क्या बोलते है, machine level language बोलते है, नहीं तो binary language बोलते है, यह जो computer binary language जो है यह कैसा रहता है, zero or one, zero मतलब off, one मतलब on, यह क्या है, off और on, zero or one, यह एक signal है, छीक है इसका हम binary notation बोलते हैं यहाँ पर, जैसे कि यहाँ पर आप देख रहे है, one byte है, is equal to eight bit, eight bit is equal to one byte, छीक है, अभी देखिए, यह memory units जो है न, increase होता जा रहा है, 1024 bytes is equal to one kilobytes, यानि kb बोलते हैं, 1024 kilobytes is equal to one megabyte, mb बोलते हैं, 1024 megabytes is equal to one gigabyte, gb, 1024 gigabytes is equal to one terabytes, one tv बोलते हैं, यह सभी क्या है, लांग्विज ऑफ दे कंप्यूटर और यह memory units, components and peripherals of the computer, computer के जो कुछ भी components हैं, यहाँ पर हम देख सकते हैं, इसको हम cabinet यहाँ system case बोलता है, यह जो है न, monitor, यह जो doom shape, जो monitor आप देख रहे हैं, इसको हम CRT monitor बोलता है, CRT यानि cathode ray tube, इसके बाद में यह जो है, इसको keyboard बोल CPU और microprocessor, CPU इसको full form है, central processing unit, next जो है RAM, random access memory, और इसको primary memory भी बोलता है, RAM, next जो है इसको हम SMPS बोलता है, switch mode power supply, SMPS, next जो है floppy disk drive, जो floppy disk drive है अब present कोई भी use नहीं करता है, क्योंकि outdated हो गया है, यह जो है इसको हम mother board बोलता है, यह है HDD, यानि hard disk drive, computer में storage जो है यह हार disk drive में हम store करते है, इसको हम secondary storage बोलके भी बोलते है, next जो है यह graphic card बोलते हैं, graphic card, next जो है, यह जो है इसको mouse बोलते है, web camera, mic, और यह जो है na speaker, Thank you, यह चैनल को प्लीज सब्सक्राइब कीजिए.